नमस्कार एंड welcome friend, बहुत बहुत स्वागत है आपका मेरे इस चैनल में। अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्द से जल्द इसे सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन अवश्य प्रेस करें, जिससे कि आपको लेटेस्ट वीडियो के इन्फॉर्मेशंस आपको मिलता रहे।
आज मैं आपको बताऊंगा कि कैसे हम लोग अपने whatsapp को अपने लैपटॉप या अपने कंप्यूटर में कैसे कनेक्ट करेंगे और कैसे उसको यूज़ करेंगे। और साथ में मैं ये भी बताऊंगा कि whatsapp के अंदर आप, अगर आपका कोई फ़ोटो है या कोई डॉक्यूमेंट है उसे अपने लैपटॉप या कंप्यूटर में कैसे लेकर जाएंगे। यहाँ पे आप देख सकते हैं मेरे मोबाइल का स्क्रीन, मेरा एंड्रॉयड सेट का स्क्रीन आपको दिख रहा होगा। यहाँ देखिए whatsapp का आइकन आपको दिख रहा होगा। अगर मैं इसको टैब करता हूँ तो ये मेरा whatsapp यहाँ पे खुल चुका है। अब यहाँ पे देखिए बहुत सारे ऐसे फ्रेंड हैं या दोस्त हैं, कभी हमें कोई डॉक्यूमेंट है उसे अगर ले जाना है अपने लैपटॉप में, कंप्यूटर में, तो जैसे यहाँ पे एक मेरे मित्र हैं, इसको मैंने क्लिक किया। अब यहाँ पे देखिए फ़ोटो है। अब इस फ़ोटो को अगर मुझे ले जाना है अपने लैपटॉप या कंप्यूटर में तो कैसे लेकर जाएंगे, तो बहुत सिंपल तरीका है इसे ले जाने का। अब तो सबसे पहले जो काम करना है आपको अपने लैपटॉप या अपने कंप्यूटर जो भी आप यूज़ कर रहे हैं तो वहाँ पे आपको क्या करना होगा, आपको नेट कनेक्ट करना होगा। तो यहाँ पे नेट ऑलरेडी कनेक्टेड है और ये जो गूगल क्रोम आपको दिख रहा है यहाँ पे देखिए, ये जो गूगल क्रोम है यहाँ पे, ये देखिए यहाँ पे इसको मैं थोड़ा सा ओपन करता हूँ। जो भी ब्राउज़र है, ये देखिए मेरा गूगल क्रोम ब्राउज़र खुल चुका है। अब गूगल में आपको क्या करना है, यहाँ पे सर्च करना है whatsapp. यहाँ पे देखिए लिखता हूँ मैं W H A T S WhatsApp. देखिए यहाँ पे whatsapp वेब देख सकते हैं आ चुका है। इस पर मैं क्लिक करता हूँ। क्लिक करने के बाद यहाँ पे जो पहला देख सकते हैं यहाँ पे web dot WhatsApp dot com लिखा हुआ है यहाँ पे, इसको मैं यहाँ पे क्लिक किया। क्लिक करके ये देखिए ओपन हो रहा whatsapp, देख सकते हैं ये देखिए खुल चुका है। To use WhatsApp on your computer, यहाँ पे देखिए एक मैसेज शो कर रहा है, open WhatsApp on your phone, tap menu setting and select WhatsApp. ये जो कोड आया हुआ है इसको स्कैन करना होगा। तो ये मैं अपने जो एंड्रॉयड सेट है उसको भी मैं नेट से कनेक्ट कर लिया हूँ। अब मैं whatsapp पे देखिए टैब किया। टैब करने के बाद यहाँ पर ऊपर में देखिए यहाँ पे तीन आपको यहाँ पे थ्री थ्री डॉट दिखाई दे रहा है यहाँ पे कॉर्नर में, इसको मैं टैब करता हूँ। टैब करने के बाद यहाँ पे आपको क्या करना है, यहाँ पे देख सकते हैं whatsapp ऐप वेब लिखा हुआ, ध्यान से देखिए whatsapp वेब लिखा हुआ, इसको मैं टैब किया। टैब करने के बाद यहाँ पे लिंक अ डिवाइस दिया हुआ, ध्यान से देखिए लिंक अ डिवाइस लिखा हुआ है, इसको मैं टैब करता हूँ। टैप करने के बाद अब मुझे इसको स्कैन करना होगा, देख सकते हैं ये मैं लगा दिया, ये देखिए स्कैन हो चुका है। ये देखिए मेरा whatsapp देखिए मेरे लैपटॉप में खुल चुका है, देख सकते हैं यहाँ पे सेम वही देख सकते हैं जैसे हम लोग नॉर्मली यूज़ करते हैं अपने मोबाइल के अंदर। यहाँ पे देखिए वो सेम सारा का सारा नंबर्स यहाँ पे फ्लैश हो रहा है, देख सकते हैं। अब ये मेरे मित्र हैं, यहाँ पे इसको मैं यहाँ पे टैप किया। टैप करने के बाद देख सकते हैं यहाँ पे जो फ़ोटोज़ वगैरह है यहाँ पे शो कर रहा है, इसे डाउनलोड यहाँ पे यहाँ पे ये देख सकते हैं ये फ़ोटो है, इसे मुझे अपने लैपटॉप में ले जाना है। तो यहाँ पे मैं क्लिक करता हूँ इस फ़ोटो पे, यहाँ पे देखिए ये फ़ोटो यहाँ पे शो कर रहा है।
देख सकते हैं इसको मैं यहाँ पे क्लिक किया, ये फ़ोटो यहाँ पे आ चुका है, देख सकते हैं। अब इस फ़ोटो को क्या करना है, अपने लैपटॉप में ले जाना है। तो सिंपली इस पर राइट क्लिक किया, राइट क्लिक करने के बाद इसे आप चाहें तो open new open image in new tab कर सकते हैं या सेव इमेज एज यहाँ से भी कर सकते हैं। तो इसे open image in new tab पे ही क्लिक कर देते हैं। अब देखिए ये फ़ोटो देखिए एक नया टैब यहाँ पे खुल चुका है, ये हॉर्स का फ़ोटो है। अब इस पर मैं राइट क्लिक करता हूँ। राइट क्लिक करने के बाद यहाँ पे ऑप्शन आ रहा है सेव इमेज एज, इस पर क्लिक कर दिया। क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखिए सेव एज का ऑप्शन आ जाएगा। आप कहाँ पे इसे सेव कर रहे हैं, तो डाउनलोड में ना करके मैं इसे डेस्कटॉप पे सिलेक्ट किया। डेस्कटॉप पे आप यहाँ पे देख सकते हैं फाइल नेम जो भी देना है, यहाँ पे मैं कर देता हूँ हॉर्स, हॉर्स दे दिया। अब सिंपल इसे सेव पे क्लिक कर देंगे। ये देखिए यहाँ पे ऑलरेडी वो सेव हो चुका है। अब डेस्कटॉप पे चल के देखते हैं ये फोटो यहाँ पे सेव हुआ कि नहीं। देखिए यहाँ पे हॉर्स नाम से यहाँ पे दिख रहा होगा। ये देखिए इसको राइट क्लिक करते हैं यहाँ से। अब मैं इसे ओपन कर देता हूँ। ये मेरा फ़ोटो देखिए ओपन हो रहा है, देख सकते हैं। ये देखिए फ़ोटो ऑलरेडी यहाँ पे ओपन हो चुका है। और सेम फ़ोटो आप यहाँ देखिए, मैं आपको दिखाता हूँ अपने whatsapp में भी वही सेम फ़ोटो आपको यहाँ पे दिखेगा कि ऑलरेडी लिंक हो चुका है। देखिए यहाँ पे मैं आपको दिखाता हूँ सेम फ़ोटो, ये देखिए, ये देखिए सेम फ़ोटो, ये मेरा एंड्रॉयड सेट के अंदर देखिए वो सेम फ़ोटो यहाँ पे भी फ़ोटो है, वो सारे फ़ोटो ये देखिए, ये देखिए फ़ोटो हॉर्स का फ़ोटो देख सकते हैं मेरे मोबाइल के अंदर यहाँ पे। अब यही फ़ोटो देखिए यहाँ पे मेरे लैपटॉप के स्क्रीन पे आपको दिख रहा होगा। देखिए ये सेम फ़ोटो यहाँ पे जो अभी आपको दिखाया मैं, ये देखिए सेम वही फ़ोटो है। देखिए ये देखिए मेरे एंड्रॉयड सेट के अंदर है, प्लस ये देखिए मेरे लैपटॉप में भी आपको दिख रहा होगा। तो इस तरह सिंपल है, आपको कुछ नहीं करना है। फिर से मैं आपको रिमाइंड कर देता हूँ, आपको क्या करना है, यहाँ गूगल में जाना है और यहाँ पे आपको सिंपली यहाँ पे whatsapp लिखना है। ये देखिए whatsapp वेब लिखा हुआ है, इस पर क्लिक करना है, खुल जाएगा इस तरह। उसके बाद यहाँ पे ये जो पहला वाला है देख सकते हैं whatsapp ऐप, इस पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद ये देखिए whatsapp यहाँ पे खुल जाएगा। खुल जाने के बाद आपको सिर्फ कुछ नहीं, यहाँ पे ये बोलेगा आपको ये करने के लिए, स्कैन करने के लिए। उसके बाद इसे स्कैन करके उसके बाद आप इजीली आप अपने जो भी आप whatsapp है, जो भी आप एंड्रॉयड सेट यूज़ करते हैं वो कनेक्ट हो जाएगा। उसके बाद यहाँ से आप डायरेक्टली आप यहाँ से सेव इमेज को इमेज को सेव करके आप अपने लैपटॉप या कंप्यूटर में लेकर जा सकते हैं। और भी कुछ जानना चाहते हैं कंप्यूटर या लैपटॉप से रिलेटेड तो प्लीज़ कमेंट कीजिएगा। और मेरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।